मेरा आप सभी को हाथ जोड़कर नमस्कार। आज हम बात करेंगे सात चक्रों के बारे में। सबसे पहला जो चक्र है हमारा मूलाधार चक्कर, जिसको हम इंग्लिश में रूट चक्रा के नाम से भी जानते हैं, और ये लाल कलर का होता है जिसके अंदर चार पंखुड़ियाँ होती हैं। ये हमारे बेस ऑफ स्पाइन में स्थित होता है। हम देखते हैं आमतौर पर दुनिया के निन्यानवे प्रतिशत लोग जो भोग, संभोग और नींद में अपना जीवन व्यतीत कर देते हैं। इसका मतलब है कि हमारा जो चेतना आत्मा, या कह सकते हैं हम उसको ऊर्जा भी, जिनकी ऊर्जा यानी रूट चक्रा में स्थिर होती है, वो हमेशा अपना जीवन भोग, संभोग और नींद में व्यतीत कर देता है। अगला जो हमारा चक्कर है वह स्वाधिष्ठान चक्कर। यह ऑरेंज कलर का है जिसके अंदर छह पंखुड़ियाँ होती हैं। इसको हम इंग्लिश में सैक्रल चक्रा के नाम से भी जानते हैं। हमने आमतौर पर देखा होगा हमारे आसपास हमारे दोस्त या कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जो अपना जीवन इमेजिनेशन यानी मौज मस्ती में निकाल देते हैं, जिससे उनका जीवन व्यतीत होता है, उनको पता नहीं लग पाता है। उनका जीवन, जैसे कि हम फिल्म देखते हैं या हम गाड़ियाँ चलाते हैं, अच्छी अच्छी इमेजिनेशन करते हैं, जो झूठ को सच मानने की कोशिश करते हैं, तो उनका जीवन यानी कि ऊर्जा स्वाधिष्ठान चक्र में स्थिर होती है। ये हमारा मूलाधार से चार उंगलियां ऊपर स्थिर होता है। जो अगला चक्कर है वो हमारा मणिपूरक। मणिपूरक इंग्लिश में हम इसको सोलर प्लेक्सिस के नाम से भी जानते हैं। ये हमारा नाभि के अंदर स्थिर होता है, जो येलो कलर का है, दस पंखुड़ियों के साथ में। तो हम देखते हैं हमारे आसपास बहुत ही कर्मशील व्यक्ति भी हमें मिल जाते हैं। इसका मतलब है कि जो आदमी ज़्यादा ही अपना ध्यान जो है काम करने पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, जो पूरा दिन 16 घंटे 20 घंटे तक भी काम कर लेते हैं और सोते कम हैं, हम देख सकते हैं, तो वह उनके सक्सेस का एक मंत्र है। यानी वह बहुत ज़्यादा कार्य करते हैं, हार्ड वर्कर होते हैं और वो बहाना ढूंढते हैं काम करने का। तो हमारे आसपास ऐसे व्यक्ति हैं जिनकी चेतना और आत्मा हमें समझ में आ सकता है, जिनकी चेतना यहाँ पर स्थिर होती है मणिपूरक में, यानी कि वह व्यक्ति कर्मशील होता है। अब अगला जो चक्कर है हार्ट चक्रा, ये हमारा हार्ट के अंदर स्थिर होता है। अनाहत चक्र से नाम से भी हम इसको जानते हैं। इसका कलर जो है ग्रीन होता है। इसके अंदर बारह पंखुड़ियाँ होती हैं। हमने देखा होगा कि बहुत सारे व्यक्ति जो सर्जनशील, जिसकी चेतना और आत्मा यहाँ पर स्थिर होती है, वह व्यक्ति बहुत ही सर्जनशील होता है। जिनकी थिंकिंग पावर, इमेजिनेशन पावर बहुत ज़्यादा हाई होती है, वह कुछ ना कुछ अपने जीवन में नई करने की कुछ कोशिश करते हैं, कुछ हटकर करने की कोशिश करते हैं, यानी कि कुछ नया, कुछ नई चीज़ डिस्कवर करना या कुछ अलग से करना, जी मतलब कि एक अलग जीवन वह व्यतीत करते हैं, कुछ हटकर, दुनिया से दूर हटकर इसमें कुछ कार्य करते हैं। तो हमारा जो अगला जो चक्कर है विशुद्धि चक्कर, जिसको हम थ्रोट चक्रा के नाम से भी जानते हैं, जिसका कलर लाइट ब्लू, यानी इसके अंदर सोलह पंखुड़ियाँ होती हैं।
इसमें हम देखते हैं कि यह विशुद्धि चक्र जो है हमारा, इसके अंदर जिसकी चेतना आत्मा विशुद्धि चक्र के अंदर स्थिर होती है। विशुद्धि चक्र, आप एक बहुत शक्तिशाली व्यक्ति हैं। शक्तिशाली व्यक्ति का मतलब है कि अब जब भी आपको कोई देखता है तो इसका मतलब है कि वो आपकी तरफ अट्रैक्ट होता है, यानी कि एक आपके अंदर चेतना, बहुत ही आप ताकतवर सोचने की क्षमता, बिल्कुल थकान ना रहना, एक आपको व्यक्ति एक एनर्जेटिक तरीके से काम करता हुआ मिलेगा, या उसकी थिंकिंग पावर, इमेजिनेशन, पॉजिटिविटी, उसके अंदर बहुत सारे अच्छे गुण आपको देखने को मिल जाते हैं। तो जो हमारा अगला जो चक्कर है, आगे चक्कर, जिसको हम थर्ड आई के नाम से भी जानते हैं, थर्ड आई चक्रा भी बोल देते हैं। तो हमारा ये कि दोनों बाहों के बीच जहाँ पर हम तिलक लगाते हैं, ये यहाँ पर स्थिर होता है। एक तरह से देखें हम बौद्धिक स्तर पर, यानी कि बौद्धिक स्तर पर उसने अपने को, जिसकी चेतना आज्ञा चक्कर पर यानी कि थर्ड आई पर स्थिर होती है, उसने बौद्धिक स्तर पर सिद्धि पा ली है। यानी जिसने बौद्धिक स्तर पर सिद्धि पा ली है, वो बहुत ही एक बहुत ज्ञान, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा ज्ञान अर्जित होता है, वह व्यक्ति आज्ञा चक्र पहुंच चुका होता है। हमारा जो लास्ट चक्कर है, जिसको हम कहते हैं सहस्रार चक्कर, क्राउन चक्र के नाम से, जिसकी चेतना यहाँ पे स्थिर होती है, यानी कि जो यहाँ जिसकी चेतना यहाँ तक आ जाती है, तो इसका मतलब है कि वह मतलब कि जन्म और मृत्यु से पार हो चुका है, यानी कि उसे मुक्ति मिल चुकी है। तो जिसको हम परमानंद भी कहते हैं, जिसे बुद्ध के अंदर महानिर्वाण कहते हैं, जो भगवान को प्राप्त कर लेता है। यह एक परमानंद जिसमें हमेशा आनंद, जिसमें हम समाधि में चला जाता है एक योगी, और जिसको अपने शरीर का कोई पता नहीं रहता है, जिनकी चेतना यहाँ पर सहस्रार पर होती है। आप सभी को धन्यवाद। आप सभी आत्माओं को मेरा हाथ जोड़कर धन्यवाद ध्यान से सुनने के लिए।